Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Teams. Bundesliga league के आज दो मैच हैं और दोनों मैच फाड़ू। ये ऊपर वाला मैच है, ये भी बहुत ज़बरदस्त है, इसकी वीडियो डाल चुका हूँ, आप देख सकते हैं। और ये जो मैच है, ये मैच तो ओपन आएगा, प्लस वीडियो देख लेना क्योंकि मैंने कुछ समझाना है जो आपको जीएल में मदद करेगा। बात करें, मेरा TELEGRAM CHANNEL है जहाँ पर टीम आपको ओपन प्रोवाइड होगी इस मैच की। लिंक इसका नीचे मैंने हर बार की तरह नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। जो नए यूजर्स हैं उनको बता दूं कि आप वहाँ पर डायरेक्ट लिंक दबा के जुड़ सकते हैं। और गाइस, हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं करें, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। बढ़ते हैं आगे, बात करें अगर हम इस मैच की तो ये रहा match LEV vs BOC। लेकिन टीम दिखाने से पहले मैं आपको कुछ स्टैट्स, कुछ आपको प्रेडिक्शंस, कुछ एनालिसिस अपनी शेयर करना चाहता हूँ आप लोगों से। सो बढ़ते हैं उस तरफ। तो मैंने कुछ चीज़ें नोट्स की हुई हैं। सबसे पहले बात करें मैच किसके बीच, तो पता ही है आपको, छोड़ो, बंडसलीगा लीग का आ, मतलब LEV vs BOC के बीच मैच है। LEV team ऐसी है जो टॉप रैंकिंग में रहने वाली है और BOC team ऐसी है जो मिड में रहने वाली है, मतलब बिल्कुल कमज़ोर भी नहीं, ठीक ठीक, और LEV बहुत तेज़, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर आती है। आगे से बात करें कौन से कॉन्टेस्ट आप खेल सकते हैं इस टीम से, इसमें आप 2 3 10 मेंबर्स 4 मेंबर्स कॉन्टेस्ट खेल सकते हैं if you want to play, अगर आप खेलना चाहते हैं। आगे से अगर बात करें कुछ की प्लेयर्स की जो कैप्टन के सजेशन है, सबसे पहले ए आदली। कई लोगों को लग रहा होगा आदली का सिलेक्शन है 10% से नीचे और आदली लोगों लोग शायद कम लेंगे, अगर लेंगे भी वो I think captain तो नहीं रखेंगे, लेकिन मेरा अलग ही है यहाँ पर, मैं इसको कैप्टन रखने वाला हूँ। आपको वैसे आपने मेरा टाइटल थंबनेल देख लिया होगा कि मेरी मेरे थंबनेल पे लिखा है कि अगर इसको कैप्टन नहीं रखोगे तो हार झेलनी पड़ सकती है। तो मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ कि अगर आप इसे कैप्टन रखते हो तो सच्ची में ऐसा हो सकता है। और जिनके मुझे गोल के डाउट है, मेरे को 90% ऐसा लग रहा है कि आदली का गोल आएगा, दियाबी के भी पूरे चांस है गोल करने के। So captain and vice captain का कॉम्बिनेशन दे सकते हो आप, अपना कैप्टन दियाबी को रख सकते हो, अपना वाइस कैप्टन रख सकते हो अ, अली को, सॉरी आदली को। बाकी अगर आपको रिस्क नहीं, रिस्क लेना है तो आप कैप्टन आदली को रख लीजिए, वाइस कैप्टन दियाबी को, ये भी अच्छा है। बैकर डिफेंडर नाम का है बट है असल में मिडफील्डर, तो काफ़ी गोल कर रहा है। आखिरी मैच में भी एक गोल आया था, सेकंड लास्ट मैच में भी कोशिश की थी। उसके बाद इंटरनेशनल फ्रेंडली लीग्स में बहुत अच्छा खेला था और लास्ट सीजन 2022 अ, अक्टूबर सितंबर की बात है, उधर बैकर बहुत कमाल कर रहा था, तब इसकी सिलेक्शन होती थी 10-12%, लेकिन अब तो अलग ही रुतबा है, अब तो इतनी सिलेक्शन है कि क्या बोलूँ। तो इसलिए बैकर को अभी आप ग्रैंड लीग में अपना कैप्टन वाइस कैप्टन रख सकते हैं। एंड हलोजक is a striker, जब तक पी एस चिक इंजर्ड है तब तक हलोजक को मौका मिलेगा, लेकिन अगर हलोजक नहीं खेलता तो बदल लेना। आगे से बात करें बिग इंजरीज की, जो बिग, बिग इंजरी अपडेट है मेरे द्वारा। सबसे पहले बात करें पी एस चिक, अपना मेन स्ट्राइकर। आपको पता है LEV team P S चिक के बिना अधूरी सी लगती है, कोई बात नहीं, अब मैच तो खेलना है, अब इंजरी हो गई, ठीक है, तो ये इसके बिना मतलब थोड़ा अधूरा रहेगा। और सी आर अंगुइस भी नहीं खेल रहा, वो भी LEV team का ही एक प्लेयर है। और जी हॉल्टमैन main player of B O C team नहीं खेल रहा ड्यू टू सम इंजरी। तो ये तीनों मेन बिग इंजरीज जो होती है मैं सिर्फ वो लिखता हूँ। वैसे तो काफ़ी प्लेयर इंजर्ड हैं, लेकिन मैं सिर्फ बिग इंजरी लिखता हूँ जिनको हमें लेना होता है और जो नहीं खेल रहे, ठीक है, समझ रहे हो ना, इसलिए मैं बिग इंजरी में सिर्फ उनका नाम देता हूँ। आगे से बात करें winning chances from both the side, तो सबसे पहले LEV का होम है ये जहाँ पे मैच होना है। बाकी मैंने आपको बताया कि होम अवे जैसी बात नहीं होती, सो इस बात ये मैटर नहीं करता, सिर्फ आप ये देखो कि विनिंग चांसेस कितने हैं, होम अवे छोड़ो। बात करें 89% विनिंग चांसेस है LEV के, BOC के चांसेस हैं विनिंग के सिर्फ ग्यारह परसेंट। और अगर क्लीन शीट की बात की जाए तो LEV के क्लीन शीट के चांसेस भी एटी एटी नाइन परसेंट है और उनके ग्यारह परसेंट, मतलब ग्यारह परसेंट मीन्स एक आधा गोल कर सकते हैं ये लोग। LEV के मिनिमम गोल चांसेस जो मुझे लग रहे हैं मेरे प्रेडिक्शन लेवल के, तो मेरे को लग रहा है कि तीन से चार गोल मिनिमम। और BOC टीम या एक भी नहीं, अगर एक हो गया तो पेनल्टी शायद आ जाए या तुक्का लग जाए, मतलब समझ रहे हो ना क्या कह रहा हूँ, मतलब ऑलमोस्ट गोल जो ज़्यादा करेगी वो LEV टीम है क्योंकि उनके विनिंग चांसेस ज़्यादा है। तो बात करते हैं, अब बढ़ते हैं सीधा टीम की ओर। फर्स्ट ऑफ ऑल जो मैं आपको समझाऊंगा, जो मेरा जो शुरुआत होगी वो होगी गोलकीपर से, एम रीमन। आपको पता, आपको लग रहा होगा कि मैंने रीमन क्यों लिया, आपको मैं बता दूं ये जो मैच आप देख रहे हो सत्ताईस अगस्त का मैच है जिसमें इसने पेनल्टी रोक दी थी। तो ये मैच को गिनो मत, ग्यारह सत्ताईस अगस्त भाई, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी आधा निकलने को हो गया है, तो भी ये लोग अगर इसके पीछे पड़े रहेंगे ना, अगर मतलब लोग बोलेंगे कि पहला मैच अच्छा खेला था, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, वो तो आपने लेना ही है प्लेयर को, भले वो पहले मैच में गोल खा कर गया हो या कर, करवाए, जो मर्जी हो। एंड आगे से अगर बात करें तो डिफेंडिंग में जैसे कि आपको पता है इनके पांच डिफेंडर खेल सकते हैं मेरी नज़र में। एक इनका बैकर है, एक ये हो गया फ्रिम्पोंग हो गया, पी हिंग कैपी हो गया, एक नीचे से और प्लेयर इनका मैं नाम भूल रहा हूँ, दो मिनट कहाँ गया, दो मिनट, ये ये रहा प्लेयर जिसका नाम है ऑडिलन। और यहाँ पे ऑडिलन का अगर खेला तो आप इसको मतलब ले सकते हो, बट सब्स्टिट्यूशन का थोड़ा चक्कर है, इसलिए मैं प्रेफर करूँगा मेन प्लेयर्स, जो कि है पहला मेरी नज़र में जो मेन प्लेयर है वो है एडमंड। एडमंड टेप्सोबा का खेलने का तरीका काफ़ी प्लेयर से अलग है, जेटा खेलेगा तो लेंगे। अब आ जाता है एम बैकर, जिसकी मैं बहुत तारीफ कर रहा था, ये दिखने में डिफेंडर है लेकिन है ये मिडफील्डर, रियल में जो ये गेम खेलेगा मिडफील्डिंग। गोल चांसेस इस बंदे के सत्तर परसेंट, असिस्ट चांसेस नाइन्टी परसेंट इस बंदे के होते हैं हर मैच में, क्योंकि बैकर बहुत बढ़िया गेम खेलता है। आगे से अगर बात करें फ्रिम्पोंग को लूँगा, Jeremy Frimpong is a great player, Frimpong was a was literally playing nice, तो I am going with this player, क्योंकि फ्रिम्पोंग सब्स्टिट्यूट हो ना हो लेकिन क्लीन शीट के पॉइंट आपको देखे जाएगा, क्योंकि सब्स्टिट्यूशन इसका लेट होता है। एंड आगे से अगर बात करें पी हिंग कैपी की, यहाँ पे लूँगा प्योरो हिंग कैपी को। लास्ट मैच पंद्रह अक्टूबर का गोल शो कर रहे हैं, लेकिन पंद्रह अक्टूबर के बाद भी एक मैच में इसने गोल किया था और एक आधी असिस्ट की थी, तो ये चलता रहता है, मतलब ये काफ़ी चले हुए प्लेयर है, जिनमें से सबसे बेस्ट जो प्लेयर है, जो सबसे बेस्ट इन चारों में से वो है बेकर। आगे से अगर बात करें तो यहाँ पर है टी असेनो। एक्चुअली असेनो को लेने का रीज़न है नाम, जो इसने फेम कमाया है, जो एक अच्छा सा मतलब अपनी उससे खेल से, तो वो मैटर करता है। कल को आप मतलब आप इतना बड़ा प्लेयर नहीं छोड़ सकते। आपको पता है मैंने स्टोगर छोड़ दिया क्योंकि मैं सही बताऊँ तो स्टोगर को अच्छी तरह जानता तक नहीं हूँ, जिसको मैं सही से जानता हूँ वो है असेनो। एंड आगे से बात करें देन यहाँ पर है क्रिस्टोफर। क्रिस्टोफर बहुत तगड़ी फॉर्म में है, बहुत तगड़ी फॉर्म में, तभी मैंने लिया है, वरना मैं क्यों लेता है प्लेयर, फॉर्म देख के बहुत गोल कर रहा है। एंड दामिर बे को मैं नहीं ले रहा, दामिर बे की जगह जो मैं लूँगा वो है आदली, जिसके जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि कैप्टन रखना है। इसकी सिलेक्शन देखो आपको हंसी आ जाएगी, तीन परसेंट लोग इसे लेंगे नहीं। लोग पता है किसे लेंगे, लोग लेंगे एंड्रिच को, लोग लेंगे दामिर बे को, लोग लेंगे अमीरी को, एन अमीरी को, ई प्लेशियस को, जिनका नाम है। अब लोग क्या इसको नहीं लेंगे क्योंकि इसको जानते नहीं, बट मैं इसको अच्छी तरह परखा हुआ मैंने इस बंदे को, इसकी गेम प्ले से परखा हुआ, इसके चैट्स देख के पता चलता है कि ये कोई तूफान है, ठीक है, इसलिए मैं इस प्लेयर के साथ जाऊँगा।
अब कंफर्म लेना है अपने प्लेयर, मैं फिर बता रहा हूँ, बाकियों की वीडियो के चक्कर में आकर छोड़ मत देना अगर आपको कहीं गलत इन्फॉर्म मिले। एंड आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर स्ट्राइकिंग में एम दियाबी को लूँगा। दियाबी अगर खेलता है अच्छी बात है, अगर ऑजमैन खेलता है तो और अच्छी बात है, लेकिन पी एस टिक तो खेलेगा नहीं क्योंकि ड्यू टू इंजरी, क्योंकि अगर ये जब भी इसकी इंजरी रिकवरी होगी तो ये पहला मैच एज अ सब्स्टिट्यूशन आएगा, आपको पता चल जाएगा कि ये ठीक हो चुका है। अभी पता नहीं कि कब ठीक होता है क्योंकि इंजरी तो किसी को नहीं पता होती। सो पी एस टिक ड्रॉप आउट है, एम दियाबी इन है। पी हॉफमैन ये जो प्लेयर आप देख रहे हैं बीओसी का, ये गोल करने का पूरा Chance रख रहा है। जैसे कि मैंने आ, मैंने बीओसी टीम के बारे में बताया कि एक आधा गोल कर सकती है, तो हो सकता है वो एक आधा गोल इसी के द्वारा आए, सो मैं इसको ले रहा हूँ। और हलोजेक को यहाँ पर मैं ले रहा हूँ। देखो हलोजेक अगर खेलता है तो ले लेना, मान लीजिए हलोजेक नहीं खेलता, एक परसेंट नहीं है गेम में, तो आपने इसकी जगह ऑजमैन को ले लेना है, ऑजमैन अगर खेलता है। आगे से अगर बात करें तो यहाँ पर मैं कैप्टनशिप रखूँगा ए आदली को, मतलब कैप्टनशिप जो मेरी रहेगी वो ए आदली के मतलब अंडर रहेगी। और लास्ट मैच मत देखो, जो भी मतलब फ्लॉपीज रही हैं वो छोड़ो, जो अभी फॉर्म देखो। एंड लोग कैप्टन रखेंगे दियाबी को, मैं आपको बता देता हूँ लोग क्या करेंगे, सुन लो। लोगों ने कैप्टन रखना है दियाबी को, वाइस कैप्टन बैकर को, या कहीं जो नमूने हैं वो बैकर को कैप्टन रखेंगे या दियाबी को वाइस कैप्टन। बट हम क्या कर रहे हैं, हमारा कैप्टन बिल्कुल रेयर, हमारा कैप्टन है आदली, वाइस कैप्टन हमारा दियाबी है। बट अगर आप वाइस कैप्टन बदलना चाहें तो आप अपना वाइस कैप्टन बदलकर बैकर को रख सकते हैं, एक चेंज कर सकते हैं, बट कैप्टन मैं नहीं बदलूंगा। अब बात आती है जीएल वालों के लिए। जीएल के लिए बैकर कैप्टन अच्छी चॉइस है, आदली अच्छी चॉइस है, दियाबी अच्छी चॉइस है, हलोजक अच्छी चॉइस है। और एक आधे मैच में आप ऑपोजिशन टीम के रिलेटेड टीम बना सकते हो। पी हॉफमैन को अपनी एक आधी टीम में अपना कैप्टन वाइस कैप्टन इसको भी रख सकते हो एक आधी टीम में। इनको ज़्यादा नहीं रखना, इनको कटआउट रखो। असली में जिनको टीम्स में लेना है जीएल में वो बैकर, आदली, दियाबी एंड ए हलोजक को लेना है और, और किसी प्लेयर को नहीं, ठीक है। और बात रही डिफेंडर की, तो जिनका फिफ्थ डिफेंडर वैसे कुछ नहीं करेगा, अगर करता भी है तो आपको नुकसान नहीं होगा, मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, कहीं आप बाद में घबराओ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।